नमस्कार, जय छठी मैया। बहुत बहुत स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ आप सभी का हमारे बेहद ही विशेष कार्यक्रम में, और मैं हूँ आपके साथ पूजा। दर्शकों, हिंदुओं के सबसे बड़े त्योहार दीपावली को पर्वों की माला माना जाता है और दीपावली के ठीक छह दिन के बाद छठ का महापर्व मनाया जाता है। छठ की शुरुआत nahaykha के साथ, kharna के साथ, उसी के साथ पहले अर्घ के बाद दूसरे अर्घ के साथ छठ की समाप्ति हो जाती है। पर ये जो छठ का पावन अवसर है, इसे महापर्व के रूप में पूरे देश भर में मनाया जाता है। और छठ की जब जब बातचीत होती है तो हमारे जहन में छठ की गाना हमारे दिलो दिमाग में चलती रहती है। और आज R9 TV के माध्यम से आपको छठ के कुछ खूबसूरत गानों से रूबरू कराएंगे। उसके लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है बेहद ही फेमस सिंगर anjana arya जी। अंजना जी, बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपका। जय छठी मैया।
जय छठी मैया। मैं भी सभी दर्शकों को बहुत बहुत शुभकामना, बहुत बहुत बधाई देती हूँ। मैं anjana arya और आप सभी को प्रणाम करती हूँ R9 के सभी दर्शकों को।
जी बिल्कुल, तो अंजना जी के स्वागत के साथ कार्यक्रम की भी शुरुआत करते हैं। तो छठ का महापर्व है अंजना जी, और ऐसे में छठ का गाना ना हो तो भाई छठ के गानों के बिना तो छठ पर्व सूना है। तो चलिए शुरू करते हैं छठी मैया के नाम से एक बेहतरीन गाने से इस कार्यक्रम की शुरुआत।
बिल्कुल। किरवा के पात पर उगेलन सूरज मले झाके झुके, किरवा के पात पर उगेलन सूरज मले झाके झुके, से करेलू छठ बरती या से झाके झुके, से करेलू छठ बरती या से झाके झुके, हम तो से पूछे बरतिया ए बरती या से केकरा लागी, से करेलू छठ बरती या से बेटा लागी, से करेनी छठ बरती या से बेटा लागी।
जी बहुत बढ़िया अंजना जी। छठ की जब जब बात होती है तो गानों का तो अपना अलग ही मजा है। आप छठ का गाना गाती है, कैसा महसूस करती हैं?
देखिए, एक chathmahaparv सबसे बड़ा कि एक पूर्वांचल वासियों के लिए छठ का महापर्व मनाया जाता है और इसकी सबसे विशेष खासियत ये है कि उगते हुए को तो हर कोई नमस्कार करता है, लेकिन जो डूबते हुए सूर्य को और उगते हुए दोनों को नमस्कार किया जाए उसको महापर्व कहते हैं।
जी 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 बिल्कुल जी जी बिल्कुल
और इसकी जैसे ही आगमन छठी मैया का होता है, एक अलग ही खुशियों का महसूस होती है।
बिल्कुल जी बिल्कुल, ये आपने बहुत सही कहा, क्योंकि दर्शकों जब भी छठ की बात होती है तो गानों का अपना अलग ही मजा है। और आज इस कार्यक्रम के माध्यम से आपको छठ के अवसर से जुड़े कुछ गानों को सुनाएंगे और उसके लिए अंजना जी हमारे साथ मौजूद है। अंजना जी, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो पहली बार छठ का व्रत करते हैं। कहा यह भी जाता है कि जो छठ की शुरुआत करते हैं उनमें एक अलग सा उत्साह नजर आता है, क्योंकि कहा जाता है छठ का जो पर्व होता है वो बेहद ही कठिन पर्व माना जाता है। आप जरा खुद सोचिए, चार दिनों तक चलने वाला ये पर्व में साफ सफाई के साथ बहुत सारे चीजों का ध्यान रखना पड़ता है, शायद उसे शब्दों में बयान नहीं कर सकती मैं, पर जो लोग पहली बार छठ का व्रत कर रहे हैं उनके लिए एक गाना हो जाए।
पहली बार व्रत करती हैं, माँ से वही माफ़ी मांगते हुए क्या कहती हैं छठी मैया से, मैं दो लाइन में सुनाने की कोशिश करती हूँ।
जी।
पहली पहले हम कैनी छठी मैया बरत तोहार, छठी मैया बरत तोहार, भूले चूक करी हाँ है मैया, गलती करी हम न तोहार, करी हा माफी हमार।
जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा, क्योंकि दर्शकों छठ के इस पावन अवसर पर साफ सफाई के साथ बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। कहा यह भी जाता है अंजना जी कि हर जो पर्व का हर एक दिन होता है उसे बहुत ही ध्यानपूर्वक किया जाता है, चाहे वो आप ठेकुआ बना रहे हो, छठ का प्रसाद बना रहे हो, सूप की तैयारी कर रहे हो, घाट जा रहे हो या घाट पे खड़े रहकर या यूं कहें व्रती खड़े रह के अर्घ देने की तैयारी करती है, छठी माई का इंतजार करती है कि छठ छठ के दिन कहते भी हैं कि पहले दिन डूबते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाता है और उसी के साथ दूसरे दिन उगते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाता है, उसी के साथ छठ की समाप्ति हो जाती है। पर ये चार दिन का जो पर्व है अत्यंत ही उत्साहदायक देने वाला पर्व है, बहुत मजा आता है और मन में एक अलग सा उल्लास देखने को मिलता है। एक उल्लास भरा एक गाना मैं चाहती हूँ आप हमारे दर्शकों को सुनाएं, क्योंकि छठ का पावन अवसर चल रहा है और ऐसे में उल्लास तो हर किसी के मन में है।
बिल्कुल बिल्कुल सही कहा पूजा जी कि ये चार दिन का जो महापर्व है दीपावली से ही शुरू हो जाता है इसकी तैयारी।
बिल्कुल।
और सबसे बड़ी बात की जो रौनक बाजारों में लगती है, जो खरीदारी में लगती है, उसकी अलग ही एक आनंद है।
बिल्कुल।
और हर किसी को एक इंतज़ार रहता है कि जो मेरा पति बाहर कमा रहा है वो पैसा भेजे और मैं इस महापर्व को और महापर्व बना सकूं।
जी। बिल्कुल।
तो एक भजन मेरा बहुत हिट हुआ था आज से चार साल पहले, मैं वही भजन सुनाने जा रही हूँ।
जी। जी।
एक पत्नी अपने पति से क्या कह रही है सुनिए। करी कहाँ से जोगार जोरा सुपे फलहार, करी कहाँ से जोगार जोड़ा सुपे फलहार, कैसे छठ के बरतिया उठाई राजा जी, तनी भेज दिन दिल्ली के कमाई राजा जी, तनी भेज दिन दिल्ली के कमाई राजा जी, करी कहाँ से जोगार जोड़ा सुपे फलहार, कैसे।
बरतिया उठाई राजा जी, तनी भेज दिन दिल्ली के कमाई राजा जी, तनी भेज दिन दिल्ली के कमाई राजा जी।
आपने एकदम सही कहा और इस गाने से शब्दों में ये बयां हो रहा है कि उस व्रती की क्या हालत होती होगी जब वो पहली बार छठ का पर्व करती है, इंतजार करती है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके हस्बैंड, उनके पति घर के बाहर रहते हैं, कमाते हैं, वो इंतजार करते
ये ये एक ऐसा महापर्व है कि पूरा परिवार अगर कोई बाहर रहता है तो एक उत्साहपूर्वक एक साल का इंतज़ार करता है कि मैं पहले से ही टिकट कटा लूं और अपने घर पे घर पे पूरा छठ का त्यौहार देखूं।
जी। बिल्कुल।
और सबसे ज़्यादा उल्लास ये रहता है बाजार का। बाजार से उसके बाद जो घाट का जो रौनक होता है, घाट पे जाने की जो तैयारियां होती है, वो एक अलग ही रौनक है, अलग ही उत्साह लोगों में रहता है।
जी। जी। जी, बिल्कुल। जी बिल्कुल, तो बाजारों की रौनक की बात हो रही है तो मैं आपको बता दूं कि छठ का जो ये पावन अवसर है वो दिवाली के बाद से ही बाजारों में रौनक नजर आने लगती है। लोग शॉपिंग करते हैं, तैयारियां करते हैं, सजते हैं, संवरते हैं, घाट तक जाते हैं और घाट में जाने के बाद सूर्य की उपासना करते हैं। और कहा जाता है कि छठ का पर्व सूर्य की उपासना का पर्व है और पहली बार ऐसा ये भी कहा गया है कि सूर्य एक साक्षात देवता है जो नजर आते हैं।
बिल्कुल।
जरा आप सोचिए कि हम महसूस करते हैं देवी देवताओं को, पर हम तो सूर्य जी को साक्षात देख रहे हैं, तो साक्षात पूजने का पर्व है छठ पर्व। ऐसे में जो हर्ष उल्लास है उसके बारे में आप क्या कहेंगी?
पूजा जी, सबसे बड़ी बात मैं एक बात बताऊं कि जो ये सूर्य उपासना है ये एक निरोगता को भी प्रदान करती है। ये chathpuja में एक नई ऊर्जा मिलती है व्रतियों को भी और जो घाट पे जाते हैं।
जी, जी। जी।
आपने घाट की रौनक देखी होगी कि 10-15 दिन पहले से ही साफ सफाइयों में लग जाती है।
तैयारियां चलती है, बिल्कुल।
आज एक चाहे बॉम्बे, मद्रास, कैलकाटा, क्योंकि हम तो प्रोग्राम करते रहते हैं, जहाँ भी जाएं तो लगता ही नहीं कि वो bihar नहीं है, एक बिहारी नहीं रह गया सीमित।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी, जी।
आज पूरे दिल्ली में आप देखिए जगह जगह छठ मनाया जाता है। मैं डिब्रूगढ़ गई, डिब्रूगढ़ में पूरे आ, kharna के दिन से ही पूरे ट्रैफिक को रोक दिया जाता है और पूरा लगता ही नहीं कि वो bihar नहीं है।
जी। बिल्कुल। और आप तो bihar की बात कर रही हैं, bihar से छठ की शुरुआत भले हुई हो, ये पूर्वांचल तक पहुंचा और ऐसे में दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर के साथ साथ विदेशों में भी ये छठ का जो पावन अवसर है।
बिल्कुल, विदेश सबसे बड़ी बात तो खुशी की यही बात है कि जो विदेश में chathpuja की आराधना की जा रही है, सूर्य उपासना की जा रही है, उसके पीछे सबसे बड़ा एक रीज़न यही समझ में आता है कि जो व्रती हैं और जो व्रती नहीं है उनको भी नई ऊर्जा मिलती है और जो कई बीमारियों से जो ग्रसित है वो भी मुक्त हो जाता है।
जी। जी।
ये सबसे बड़ी बात है।
जी, तो व्रतियों को आप क्या कहना चाहेंगे या उनके लिए कोई गाना गाना चाहेंगी?
आ, मैं एक आर्टिस्ट हूँ तो मैं गाने के उससे ही माध्यम से मैं अपनी बातों को बयां कर सकती हूँ।
जी, बिल्कुल।
बहुत सुंदर सी एक रचना मैं आपको सुनाती हूँ छठ गीत का।
जी।
कोपी कोपी बोले ली छठिए माई, घाटे मोर बनवाई, घाटे मोर बनवाई, मोरे घाटे दुभी या जन्म लिहले, व्रती साफ करवाई, व्रती साफ करवाई।
जी बिल्कुल,
क्योंकि हमारी छठी मैया भी यही चाहती हैं कि घाट की पूरी अच्छी तरह से सफाई हो। और छठी मैया कोपी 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 का मतलब होता है कि हर घर में हर व्रती से बोल रही हैं कि घाट को साफ सफाई करवाओ और मेरे को जितना सजाओगे उतने ही खुश रहोगे।
हर घर। जी बिल्कुल। दर्शकों, छठ का पावन अवसर है, क्यों खास होता है ये मैं आपको बता दूं, क्योंकि कहा जाता है कि छठी मैया सभी की मनोकामनाएं पूरी करती हैं। छठ माँ को मनोकामना देवी भी कहा जाता है। कहते हैं कि आप कुछ भी सच्चे मन से, सच्चे श्रद्धा विश्वास के साथ आप कुछ भी छठी मैया से मांगेंगे तो छठी मैया जरूर आपकी मनोकामनाएं जो है वो पूरी करेंगी। तो इस पे आप क्या गा, गीत गा के सुनाना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
देखिए, आज बहुत अच्छी बात आपने कही है कि हमने भी बचपन से यही सुना है कि जो कोड़िया कोड़िया जिसका काया नहीं होती है, किसी किसी कारण से विकलांग वो चल नहीं पाता है, तो मैया उसको शक्ति देती है, चलने की शक्ति देती है।
जी जी बिल्कुल जी
अगर वो देख नहीं सकता, अंधा है, तो उसको नैना भी देती है माँ। और सबसे बड़ी बात छठ मैया की, जिसको बच्चा नहीं है, जिसको बांझ कहा जाता है, छठ मैया की अगर उपासना मन से करें तो वो जरूर बालक को प्रदान करती हैं छठी मैया, उस कृपा को पाती हैं वो बाजिन।
जी जरूर करते हैं। जी
तो मैं उसी पे एक बहुत सुंदर सी एक रचना सुनाती हूँ।
जी
काठ ही काठ के कोठरिया हो दीनानाथ, ताही ऊपर लगले कहार, ताही चढ़ी सुतले मोर हो दीनानाथ, लागी गेल रूपे के बार। हमरो के आँखी देहु हे छठी मैया, ताही लागी अइले के बार। हमरो के काया देहु हे छठी मैया, ताही लागे अइले के बार।
जी बिल्कुल। तो छठी मैया की कृपा कैसे बरसती है वो आप अंजना सिंह के गानों के माध्यम से समझ रहे हैं। पर कई बार आप ये देखते होंगे कि छठ के गीत को सुन के एक अलग सी फीलिंग्स आती है। अंजना जी, आप गीत गा रही है, मुझे भी बड़ा मतलब अलग ही महसूस होता है, शायद उसे शब्दों में नहीं बयां कर सकते, पर इस गीतों में जो रौनक है, जो रास है, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगी?
बिल्कुल बिल्कुल। जो छठ जो एक ये रागों से बंधित है और सबसे बड़ी जो इसकी खासियत है, जो छठ गीत में शहनाइयों का बड़ा उपयोग किया जाता है, जो हमारे वाद्य यंत्र हैं उसको यूज़ किया जाता है और ये दीपचंदी में ज़्यादातर ये फिरोया जाता है भजनों को, तो ये अलग ही दिल को छूता है और बहुत ही मनमोहक छठ गीत, एक अलग ही धुन है इसकी।
जी। बिल्कुल। जी। जी, आप तो इतने सालों से गीत गा रही हैं, गाना गा रही हैं, पर आपका कोई एक पसंदीदा गाना जो आप हर छठ के पर्व में गाना चाहती हो?
जी। आ, हाँ, सबसे पसंदीदा गाना तो मैं देखिए छठ मैया का सारा ही मुझे लगता है, लेकिन कुछ गीत ऐसा होता है कि छठ मैया का बार बार गाने को दिल करता है।
जी, बिल्कुल। जी।
मैं वही सुनाती हूँ आपको।
जी।
काचही बांस के बहंगिया हो दीनानाथ, ताही ऊपर लगले कहार। पियरी पहिरी देवर चली छठ घाटे, माथे पर दौरा सजाए। भौजी के हाथ में अरघा के लोटा, भैया के माथे करुवार। ताही ऊपर अरघा रखली हो भौजी, आकुरी के संगे कुरवार।
जी बिल्कुल, आपने दौरे की बात कही तो दर्शकों आपको बता दूं कि chathpuja में दौरा सूप का भी अपना अलग ही महत्व है। दौरा सजाने में बड़ा मजा आता है, जो भी घर के लोग होते हैं प्रसाद सजाते हैं, उसमें दौरा लेके जो लोग घाट तक जाते हैं उसको भी देख के बड़ा ही आनंद महसूस होता है।
बिल्कुल।
दौरे की तैयारी हो गई या छठ घाट जाके दौरा निकाल के जो भी पूजा का सामग्री है वो घाट के जो सामने रख के जो घाट को सजाते हैं उसको देखने भी बहुत आनंद मिलता है। घाट में जो लोग जाते हैं, दौरा लेके जो जाते हैं, उनसे जुड़ा कोई गाना आप सुनाना चाहेंगी?
हाँ, उनसे जुड़ा गाना भी है। उनकी एक बात बताऊं पूजा जी कि जो खास करके जो व्रती दौरा सजाने के दौरान अपने पूरे मांग भरे हुए, पूरे सजे सवरे रूप में, और फिर वो दौरा को सजाती हैं, साथ ही साथ छठी मैया का गुणगान भी करती रहती हैं।
जी। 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 गुणगान भी करती हैं, बिल्कुल।
और जो दौरा लेके जाते हैं वो पियर धोती पहन के और गमछा लेके, जो अपने bihar का शान है वो पहन के नंगे पैर, कई लोग तो लेटते हुए जाते हैं, लेटते हुए वो श्रद्धा है।
गमछा लेके। जी। लेटते हुए जाते हैं, बिल्कुल। जी।
और मैंने देखा कि जो भी छठी मैया से जो मांगते हैं ना, जो दौरा उठाते हैं, उनकी छठी मैया सारी मनोकामनाएं पूरी करती हैं।
जी। जी, बिल्कुल।
गंगा रे जमुनवा के निर्मल रामा, गंगा रे जमुनवा के निर्मल पनिया रामा, ताही पनिया बहेला से वार है। पनिया के आरे आरे सोना के नौवा चले, पनिया के आरे आरे सोने के नौवा चले, ताही नौवा आदित्य मल सवार है। ले बारे व्रती ने लोगने करी मैया हमरो पर सहाय है।
जी बिल्कुल।
करी मैया हमरो पर सहाय है।
जी बिल्कुल। पहले तो दर्शकों ये देखा जाता था कि घर के बड़े बुजुर्ग जो होते हैं वो दौरा उठा के घाट तक जाते हैं, लेकिन आजकल ये देखा जाता है कि जो महिलाएं होती हैं, जो लड़कियां होती हैं, जो औरतें होती हैं, जो बच्चे होते हैं छोटे-छोटे, वो भी दौरा उठा के घाट तक जाते हैं।
वो भी उठाती, बिल्कुल
तो भाई छठी मैया की महिमा अपरंपार है और सबसे ज्यादा मजा तब आता है जब आप घाट में खड़े होके छठी माई का इंतजार करते हैं, सूर्य के उगने का इंतजार करते हैं, तो वो जो माहौल होता है वो बहुत ही पावन नजर आता है। घाटों पे भीड़ नजर आती है, लोग, बहुत सारी महिलाएं होती है, आतिशबाजी करते हैं, गाना बजाना तो चलता ही रहता है।
आतिशबाजी करते हैं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
घाट में उतर के जो भी व्रती है वो खड़े होके हाथ जोड़ के छठी माई का इंतजार करती है, तो जो इंतजार का पल होता है ना वो भी बहुत सुहावना होता है। उस पर क्या कहेंगी?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए कि जो सांझ का जो अर्घ होता है उस वक्त जो आतिशबाजी होती है, वहाँ पर जो गाने चल रहे होते हैं, वहाँ पर जो व्रतियों का एक उत्साह होता है वो एक अलग ही रौनक प्रदान करती है।
जी जी अलग ही है, बिल्कुल।
और फिर एक इंतज़ार रहता है कि सुबह फिर आना है। और वहीं घाटों पे आज जगह जगह सांस्कृतिक कार्यक्रम भी रखा जाता है।
जी जी
कई जगह तो ऐसा भी होता है कि व्रती लोग वहीं पे आ, मतलब इंतज़ार करते हैं सुबह का अर्घ का।
जी जी
लेकिन इसकी एक बहुत बड़ी खासियत है, जब सुबह का अर्घ का वेला होता है और व्रती तैयारी में लग के और इंतज़ार करती हैं, तो एक पटना के घाट का सबसे ज़्यादा विशेषता है पटना के घाट का जो छठ पूजा का।
जी बिल्कुल, हाँ, विशेषता है।
तो वहीं पे एक बहुत सुंदर एक भजन है, मैं आपको सुनाती हूँ।
जी।
पटना के घाटे पर हम हूँ अर्घिया देहब हे छठी मैया, हम ना जाइब दोसर घाट देखब हे छठी मैया। पटना के घाटे पर हम हूँ अरघिया देहब हे छठी मैया, हम ना जाएब दोसर घाट देखब हे छठी मैया। नन्हका के संगे संगे ऐनी घाटे देखब हे छठी मैया, सेनुरा के रखिया लाज हमार, देखब हे छठी मैया।
जी अंजना जी बहुत बढ़िया। तो दर्शकों, छठ का ये पावन अवसर है, चार दिनों तक चलने वाला ये महापर्व बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। जिस तरीके से अंजना जी शुरुआत के दिनों में देखा जाता है, nahaykha में जो भी व्रती होती है वो नहा धो के लौकी खाने का अपना अलग ही महत्व है, लौकी और चावल खाती हैं, कदुआ भात का बहुत विशेष महत्व है।
कदुआ।
उसके दूसरे दिन kharna की बात करें तो खीर पूड़ी, गुड़ की बनी खीर लोग खाते हैं और pahlaarg और dusraarg में बहुत ज्यादा रौनक जो है वो घाटों में नजर आती है।
बिल्कुल
पर जो आखिरी दिन होता है, यानी कि जिस दिन हम उगते हुए सूर्य को अर्घ देते हैं, उस दिन के साथ chathmahaparv की समाप्ति हो जाती है, तो मन बेहद उदास हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल। वो जो सुबह की बेला होती है उस वक्त जब हम अर्घ देने के लिए सब भीड़ इकट्ठा होता है, बहुत अच्छा लगता है।
जी, अच्छा लगता है।
और जैसे जैसे सूर्य उदय का आगमन होने लगता है और व्रती अर्घ देने के बाद चलने की जो तैयारी होती है, उस वक्त लगता है कि अब छठी मैया जा रही हैं।
जी। जी। जी, जा रही हैं।
और फिर उस दिन फिर एक मन को संतुष्टि ये मिलती है कि अगले साल फिर छठ मैया आएगी।
जी।
लेकिन उस वक्त की और सांझ में दोनों में बहुत ही अंतर है, बहुत अंतर है।
अंतर होता है जी, क्योंकि जिस हर्षोल्लास के साथ हम घाट तक जाते हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं, आपने भी बताया कि रात तक घाट में इंतजार करते हैं, पर जैसे ही अर्घ दे देते हैं उसके बाद जो है वो रौनक खत्म हो जाती है। पर ये महापर्व है, पूरे साल में दो बार मनाया जाता है, पर इस बार की जो छठ है यानी कि कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी में जो छठ पर्व मनाया जाता है उसकी अपनी विशेष महत्वता होती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो कार्यक्रम में वक्त की कमी है, पर मैं चाहूंगी एक मधुर संगीत के साथ आप इस कार्यक्रम की समाप्ति करें।
आ, मैं इस पूजा जी आपको भी धन्यवाद देती हूँ और जितने हमारे R9 के दर्शक छठी मैया का विशेष ये महापर्व का कार्यक्रम देख रहे हैं, मैं जाते जाते एक ही छठी मैया से आग्रह करूंगी कि जितने दर्शक देख रहे हैं सब पे छठी मैया की कृपा बने और हमारे chathmahaparv और विस्तृत हो और जगह फैलें और क्योंकि उनकी कृपा सब पर बनी रहे।
जी। जी। जी, जी।
चलते चलते मैं एक ही भजन आपके बीच में रखना चाहती हूँ। अंगना में पोखरी खोनायब है छठी मैया, लगायब परदा तोहार, रची रची ठेकुआ बनायब है छठी मैया, भोग लगैहा अपन, हम सबके आशीष दीहा है छठी मैया, अगला बरस छठ तोहार, हम सब मिली जुग जियब है छठी मैया, करब तोहार।
जी बहुत बहुत शुक्रिया अंजना जी, स्टूडियो में आए और chathmahaparv की विशेषता को आपने गीतों में बयां किया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद पूजा जी, और सभी दर्शकों को chathpuja की बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं और बहुत बहुत शुभकामना। धन्यवाद।
जी तो दर्शकों, इस कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। आप सभी को भी छठ पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं, ढेरों बधाई। जय छठी मैया।